रम शराब ही नहीं बलकि एक दवा भी है अगर इसका सही मात्रा में सेवन किया जाए। रम के फायदे जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि इसे कौन से महीनों में पीना चाहिए। इसके लिए मैं आपको आसान तरीका बताता हूं कि जिस महीने के नाम में आर आता है उस महीने में रम पीना स्वास्थे के लिए लाबकारी माना गया है। डाक्टरों के द्वारा राम की मात्रा बढ़ों के लिए सिर्फ दो आउंस ही बताई गई है, जो 55 ग्राम ही बनती है। इससे ज्यादा पीना स्वास्थे के लिए हानिकारक है। आओ, इसके फायदों के बारे जानते हैं। रम की तासीर गर्म होती है, इसलिए यह शरीर को उर्जा के साथ गर्मी प्रदान करती है। सर्दियों के दिनों में ताप मान को संतुलन बनाने के लिए रम पीना एक अच्छा विकल्प है। सर्दियों में रम पीने से खासी जुकाम बिल्कुल दूर रहता है। और ठंड लगने की समस्या भी ठीक हो जाती है। सर्दी में यह दिल को एकदम स्वस्थ रखती हैं और हार्ट अटैक की बीमारियों का खतरा भी कम कर देती है। रम में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जिनसे व्यक्ति को अच्छी नींद आती है और तनाव से मुक्ति मिलती है। सर्दियों में खास तोर पर बुढ़ापे में रम पीने से जोड़ों एवं मांस्पेशियों में होने वाले दर्द से राहत मिलती है और मांस्पेशिया मजबूत बनती है। रम का सेवन शुगर की समस्या को कम करने में काफी मददगार है और इससे पिताशय की थैली से जुड़ी समस्याएं भी दूर होती है। यह रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है जिससे बीमारियों का खत्रा कम होता है। रम के जरूरी पोशक तत्व शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाते हैं।